Namaskaar doston, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन में जी बोर्ड या फिर आप कह लीजिए गूगल बोर्ड कीबोर्ड कैसे लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल, जब आप टाइपिंग करते होंगे तो आपके सामने इस टाइप का कीबोर्ड कुछ आता होगा। अगर आपका शाओमी का फ़ोन है या रेडमी का कह लीजिए फ़ोन है तो आपके सामने ये रेडमी का शाओमी का कीबोर्ड ही आता होगा, ओके, by default. तो अगर आप इसको चेंज करके यहाँ पर आप जी बोर्ड या फिर गूगल का कीबोर्ड लगाना चाहते हैं, वो कैसे लगाते हैं, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। और जैसे ही आप अपने फ़ोन की सेटिंग ओपन करेंगे आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आएगा। आपको इसमें करना है नीचे की ओर स्क्रॉल, और जैसे ही आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप थोड़ा सा डाउन साइड में जाएंगे, आपको एक दिख जाएगा एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पर आप करिए क्लिक। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको यहाँ ऊपर दिख जाएगा लैंग्वेज एंड इनपुट्स का, इस पर आप करिए क्लिक। अब जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा जैसे करंट कीबोर्ड ये लिखा है, कीबोर्ड फॉर शाओमी, ओके। तो यहाँ पे पहले से ये लगा है। अब Google Keyboard लगाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ मैनेज कीबोर्ड्स पर करना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर आपको यहाँ पे दिख जाएगा जी बोर्ड मल्टीलिंगुअल टाइपिंग, ये ऑफ होगा, आप इसको कर दीजिए ऑन। जैसे ही ऑन करेंगे उसके बाद आपको फिर से बैक जाना है और यहाँ पे करंट कीबोर्ड, जहाँ पे ये कीबोर्ड फॉर शाओमी है, इसको आपको करना है क्लिक और यहाँ पे आपको जी बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है। अब अगर आप कहीं पर भी टाइपिंग करेंगे तो आप देख सकते हैं ये गूगल का कीबोर्ड आ चुका है। अब यहाँ पे हम जो भी टाइप करना चाहें कर सकते हैं ईजिली, ओके। तो I hope कि आप जान गए होंगे कि कैसे आप अपने फ़ोन में Google Keyboard या फिर जी बोर्ड लगा सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए। मैं मिलता हूं आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।